प्यारी बच्चों, आज की निबंध का शीशक है डाक घर डाक घर एक सरकारी कार्यले है यहां डाक संबंधी काम किये जाते हैं डाक घर में कई विभाग होते हैं कहीं पोस्ट कार्ड, अंतर देशिय पत्र, लिफाफे और डाक टिकट मिलते हैं कहीं मनी ओर्डर, धना देश लिये जाते हैं कहीं रजिस्ट्री और पार्सल का काम होता है तार के लिए अलग विभाग होता है डाक घर में बचत बैंक भी होता है डाक घर के बाहर पत्र पेटियां होती हैं लोग पत्र पेटियों में पत्र डालते हैं डाकिया उन पत्रों को डाक घर ले आता है वहां से इन पत्रों को पते के अनुसार अलग अलग जगह भेजा जाता है बाहर से आने वाले पत्रों को पते के अनुसार छाटा जाता है फिर डाकिया उन पत्रों पर लिखे पतों के अनुसार उन्हें घर घर पहुचाता है सच मुझ डाक घर लोगों की पहुच सेवा करता है